इससे पहले कि ये सत्र शुरू हो, आप सबने सुरेंद्र मोहन पाठक को तो जरूर पढ़ा होगा, तो एक बार मेरी तरफ से उनके लिए तालियां हो जाए। और एक बहुत मशहूर संवाद है आपके उपन्यासों का, पहचान लो सुधीर हूं मैं, जिनसे उल्फत की उल्फत का फकीर हूं मैं। 302 उपन्यास, 302, मेरी आखिरी गिनती तक 302। सर एक तो पहला सवाल, जब हम किरदारों पे, ji sir sir बात कर रहे हैं,
This is working, this is working. 302 by actual count and 2 are in press.
304, तो 304 उपन्यासों के लिए भी एक जोरदार तालियां। देखिए, मतलब अगर दर्शक या श्रोता ताली बजाता है तो ऐसा लगता है कि वो जगा हुआ है और बात सुन रहा है। हम इनके पसंदीदा किरदारों के बारे में बात करेंगे। सर, सुनील सीरीज 122 उपन्यास, विमल सीरीज, सुधीर सीरीज और जीत सिंह।
Jeet Singh.
सर, ये जो मैं इन किरदारों पर आने से पहले एक सवाल आपसे पूछता हूं, मेरा, मेरा एक बहुत निजी सवाल है। जब मैं किताबों में, मैं छोटा था तो छिप की किताबें पढ़ता था सर, सॉरी, हमारी तरफ, अ, उपन्यास पढ़ने की छूट नहीं होती थी बच्चों को। तो पहले तो कि सर आप पं-, पंजाब में, क्या आप कहीं और से आए हैं? हमने सुना कि शायद पाकिस्तान।
हाँ, लाहौर से आए जी, लेकिन थे अमृतसर के आसपास के।
जी।
अमृतसर और पठानकोट के बीच एक छोटा सा गांव है, बटाला कहते हैं उसको, जहाँ से अभी सनी देओल ने इलेक्शन लड़ा है एमपी का।
जी, अरे
तो वो, लेकिन मेरे फादर की फादर की एम्प्लॉयमेंट लाहौर में थी, तो हम शरणार्थी के तौर पर दिल्ली में लाहौर से आए थे वैसे।
हम्म, अच्छा, जेम्स हेडली चेज के जो उपन्यास हैं, जिन लोगों ने, अ, रहस्य रोमांच, जासूसी उपन्यास पढ़ने में जिनका शौक रहा होगा, वो जेम्स हेडली चेज के नाम से ज़रूर परिचित रहे होंगे। तो आपने शायद अनुवाद भी किया उनका।
देखो, सुनील सीरीज के उपन्यासों के बारे में ज़रा लंबी व्याख्या की ज़रूरत है। मैंने नावल जो है बहुत कम उम्र में लिखा था, मुझे नावल लिखने का कोई तजर्बा नहीं था, लेकिन मैं पढ़ता बहुत था। उस वक़्त के जितने भी कंटेम्प्रेरी कंटेम्प्रेरी राइटर इस टाइप के थे, सब पढ़ता था मैं। तो पढ़ाई में भी इन्हीं बातों से नालायक था। तो लेकिन शार्ट स्टोरी लिखना मेरे को आसान लगता था, एक सीटिंग में बन जाती थी और काफ़ी सारी छप भी गई।
हाँ,
तो उन्हीं दिनों एक हम पेशा लोग थे, सीनियर थे मेरे से राइटर, उनसे वास्ता पड़ा। उन्होंने मेरी मनोहर कहानियाँ में कहानी देखी, तो उन्होंने मेरे को राय दी कि भाई तू नावल लिख।
हम्म,
मैं कहा जी मैं लिखूँ छपेगा नहीं तो फ़ायदा क्या होगा।
तो वो बोले भी मेरी कोई बड़ी औकात तो है, राइटर अभी नहीं बनी, बाद में बनी, बाद में बनी, तो आप कोशिश लिखो, देखेंगे, कोशिश करेंगे। तो मैंने बड़े जोश और जुनून के साथ नावल लिखा। मेरे सामने सबसे बड़ा जो सवाल था कि मैं हीरो किसको बनाऊं। उस वक़्त जो नावल में दूसरे राइटर्स के पढ़ता था उसमें inspector, CID officer, crime branch का कोई अधिकारी या कोई फौजी, कर्नल विनोद, इस टाइप के लोग हीरो होते थे। तो मेरी अकल ये कहती थी कि ऐसे ही दूसरे की लाइन टो करने से मेरा कुछ नहीं बनने वाला है। तो मेरे को तब इसका पत्रकार का आइडिया आया। मैं क्या जैसे पुलिस इन्वेस्टिगेट करती है वैसे ही पत्रकार इन्वेस्टिगेट करते हैं। तो मैंने सुनील को अपने नावलों को हीरो बनाया। तो एक नावल छपा तो मेरी इतनी खिल्ली उड़ाई पब्लिशरों और राइटरों ने सबने कि डेढ़ साल मेरी हिम्मत नहीं हुई दोबारा नावल लिखने की।
लेकिन जो सुनील का किरदार आपने, सुनील चक्रवर्ती का जो किरदार बनाया वो पत्रकार है, वो मुसीबत ज़दा हसीनाओं की मदद के लिए आगे रहता है, ऐब भी हैं, शराबनोशी भी करता है, सिगरेट भी पीता है, और ये पत्रकार के साथ ये सब गुण कैसे आए? मैं भी पत्रकार हूँ इसलिए सवाल पूछ रहा हूँ।
देखो जी, कुछ बातें इंट्यूशन से भी होती है, अच्छी किस्मत से होती हैं कि अब मेरे को सूझी दूसरे को नहीं सूझी। अब वो जैसे मैंने अभी अर्ज किया कि हर किसी ने मजाक उड़ाया कि पत्रकार का, बल्कि उसने भी मजाक उड़ाया जिसने मेरे को स्पॉन्सर किया था कि मैं नावल छपवा दूंगा। तो मैंने नहीं झेला, जैसे भी था, राइटरों में सबसे पढ़ा लिखा था मैं, मुझे लग रहा था कि ये कोई हर दिन की बात नहीं है। या मैं एक बात अपने सुनने वालों को भी अर्ज करना चाहता हूँ, आप तो हैं ही पत्रकार। मैंने 1963 में अपने हीरो को खोजी पत्रकार बनाया था, जबकि ये टर्म अभी एटीज़ में पॉपुलर हुई थी।
बिल्कुल।
इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म या जर्नलिस्ट नाम की कोई टर्म सेवेंटीज़ के बाद से ही बनी, उससे पहले कोई नहीं जानता था।
जी।
तो मेरा तो, तो ये खोजी पत्रकार हीरो उन्नीस सौ चौंसठ से चलता चलता जब तक सेवेंटी से पहुंचा, मैं उसके पचास नावल लिख चुका था। तो मेरे को तो इस बात का भी यश मिलना चाहिए कि फोर साइट से एक मैंने ऐसी लाइन पकड़ी जो बाद में इतनी पॉपुलर हुई कि सारे पत्रकार अपने आप को इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट बता के फख्र महसूस करते थे।
बिल्कुल, और पत्रकारिता के क्षेत्र में इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट बनना अभी भी फख्र की बात मानी जाती है। सर, 122 उपन्यास हैं सुनील सीरीज के, 122 उपन्यासों तक लगातार उस किरदार को बनाए रखना और उसको पाठकों का लगातार प्यार मिलते रहना।
देखो जनाब, देसी लिहाज से तो शायद ये छोटा मोटा स्कोर भी हो, लेकिन जितनी बल्कि मेरी टेनर है इस कारोबार में उसके हिसाब से ज़्यादा तो नहीं है। Fifty fifty five years I wrote one twenty two novels. और फिर जबकि शुरुआती नावल का क्लेवर भी कम होता था, सवा सौ डेढ़ सौ पेज का नावल होता था, आजकल चार सौ पेज छपते हैं, तो एक, एक तरह से दो ढाई नावल के बराबर तो एक ही नावल हो जाता है।
हाँ।
लेकिन फिर भी एक इंट्यूशन थी, एक दिल था मेरा। मैं खुद चाहता था कभी कि मैं पत्रकार बन सकूं, जो नहीं बन सका, तो अपनी ख्वाहिश को वो तर्जुमानी करने का ये भी तरीका था कि हीरो पत्रकार बनाया। और जो इतनी जो फटकार लगी वो शुरू में ही लगी, बीस पच्चीस नावल के बाद लोगों को पसंद आने लगा था। चालीस बयालीस के बाद इतना पसंद आने लगा था कि बाकी उस वक्त के राइटर मेरी नकल करने लगे थे, अपने हीरो को पत्रकार बनाना लगे थे। और एक सौ बाईस की स्कोर जब तक बात कर रहे हैं, बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात नहीं है। जॉन क्रेजी एक राइटर हैं, उन्होंने चौदह सौ ये गोस्ट नामों से पंद्रह सौ नावल लिखे, पंद्रह सौ नावल लिखे हैं।
अरे वाह। तो सुधीर का जो किरदार है उसमें शायद आपको लगा कि कुछ कुछ तो बच गया है, तो जो आ, मतलब जो सुनील नहीं है वो सुधीर है, वो हर वो चीज़ है जो सुनील नहीं है।
हाँ, हाँ। उसका रीज़न ये था कि चालीस बयालीस नावल जब लगातार एक ही हीरो को लेके लिखे गए तो लोग मेरे से मोनोटोनी की शिकायत करने लगे थे।
अच्छा।
कहते थे एक ही फॉर्मेट होता है, कोई मुसीबत ज़्यादा लड़की सुनील के पास आती है या उसकी मदद करता है, बाई मेथड ऑफ एलिमिनेशन वो जाहिर कर देता है कि भी इसने कत्ल किया है, तो हम तो मतलब है कि परेशान हैं ये सब कुछ बार बार पढ़ के।
हम्म।
तो तब मेरे को लगा भी इसी कारोबार में रहना है। अब हलवाई की दुकान पे जलेबी बनती है तो बर्फ़ी भी बनती है।
<laughs> सही बात।
तो हाँ, इसीलिए मैंने कहा भी अगर बर्फ़ी नहीं बिक रही तो जलेबी बनाते हैं। तो फिर मेरे को सुधीर इसलिए सोचा कि वो एग्जैक्ट अपोजिट था सुनील का।
अच्छा।
जितने उसमें गुण थे उतने ही इसमें सुधीर में ऐब दिखाए मैंने।
हम्म।
खास दिल्ली वाली किस्म का बंदा बताया जो अपने आप को हरामी बताने में फ़ख्र महसूस करता था।
टॉप का हरामी।
हाँ, टॉप का। वो कहता आदमी का बच्चा हो तो टॉप का हो, नहीं तो ना हो। <laughs> नहीं तो ना हो।
और ए, ए, एक एक चीज और मैंने पढ़ा कि दिल्ली के 40 कोस दूर तक उससे जी।
और वो हाँ, मतलब वो कहता है नीयत बद, करेक्टर खराब, अपनी जुबानी कहता था।
हाँ।
कहता है मैं जब मरूंगा तो सारी दिल्ली के हरामी एक मातमी शोक सभा करेंगे कि हमारा लीडर मर गया।
<laughs> हाँ।
<laughs> हमारा लीडर मर, मतलब उसको अपने आप को बुरा कहने में कोई हर्ज नहीं थी। अजल अजल से हुस्न परस्ती लिखी है किस्मत में, मेरा मिजाज लड़कपन से आशिकाना है।
हम्म। <laughs>
<laughs> तो ऐसा करेक्टर तो सुनील में तो ये सारी बातें नहीं थी, तो ये जल्दी क्लिक कर गया।
नहीं थी। तो ये सुधीर कोहली जो है वो बदनीयत भी है, खराब चरित्र का भी है, फंदेबाज भी है, एक्सपोर्ट क्वालिटी का फंदेबाज है और हरजाई भी है, लाइन मारने में पीएचडी है, पीडी है, यानी <laughs> प्राइवेट डिटेक्टिव के धंधे का वो लता मंगेशकर खुद को कहता है, खुद को लकी बास्टर्ड कहता है।
हाँ।
मैं सर इनसे भी सवाल पूछने वाला हूँ।
दशहरी आम कहता है अपने आप को, दशहरी आम।
सर आम कहता है। और क्लाइंट अगर खूबसूरत, दिलफरेब, तौबा शिकन हसीना हो तो वो फ़ीस अन्य तरीकों से भी उगाह लेता है। ये अन्य तरीके।
देखो, ये सुधीर का किरदार जो ज़्यादा नियर टू लाइफ है, जैसी दिल्ली की लाइफ है, जिस किस्म की यहाँ के लोग हैं, जिस किस्म की उनकी आदतें हैं, पसंद नापसंद है, ख्यालात हैं, खुदगर्जियाँ हैं, मतलब परस्तियाँ हैं, ये सारे अवगुण, गुण नहीं कहा मैंने, ये सारे गुण मैंने उसमें सुधीर में दिखाए। लेकिन फिर भी उसके हार्ट में एक सॉफ्ट कॉर्नर भी दिखाया कि भाई पिघलता था कुछ बातों से। वो वो सब कुछ इसलिए हो जाता है कि मैं ऐसा हूँ जज्बाती आदमी, तो मैं बिल्कुल ही काला नहीं रख सकता अपने किसी हीरो को। दूसरी बात ये थी कि दिल्ली के लिए बैकग्राउंड बना के नावल लिखने में कई तरह की वो लिमिटेशंस आ जाती थी। जो क्राइम बॉम्बे में होते हैं वो दिल्ली में नहीं होते, उस किस्म से कहानी में लिमिटेशन आ जाती थी।
हम्म
इस वजह से मैं ज़्यादा नहीं लिख सका। अड़तालीस साल में बाईस नावल लिखे मैंने, लेकिन पसंद वो भी बहुत किया गया, बहुत किया गया लोगों ने।
हम्म। सुधीर सीरीज़ के 22 उपन्यास हैं और इसके बाद आते हैं विमल सीरीज़। विमल इनके 44 उपन्यास हैं। सर विमल की क्या खासियत है?
मैंने लिखने में, लेखनी में मेरी बुनियाद विमल सीरीज़ ने बनाई, मेरी औकात विमल सीरीज, सुनील सीरीज़ ने, मेरी बुनियाद सुनील सीरीज़ ने बनाई, मेरी औकात, मेरी पहचान सुनील सीरीज़ ने बनाई। लेकिन मेरे को जो अंधाधुंध पब्लिसिटी मिली और शिनाख्त मिली, घर घर में बच्चे बच्चे को एस एन पाठक का नाम सुनाई दे और विमल का नाम सुनाई दे, वो विमल सीरीज़ से ही हुआ। बस कल क्लिक कर गई, मेरी किस्मत में था। लेकिन उसकी एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जैसे मैंने अर्ज किया कि विमल सीरीज़ में मोनोटोनी की शिकायत थी जो कि नहीं होनी चाहिए थी, और फिर तब्दीली के लिए मैंने विमल बनाया।
हम्म।
तो पहले दो नावल जो मैंने इसके लिखे थे वो टोटल फेलियर थे।
अच्छा।
इतने बुरी तरह से वो फेल हुए कि पब्लिशर ने भी कह दिया भी कुछ भी लिखना ये नहीं छापूँगा मैं।
अच्छा
हाँ हाँ बिल्कुल डिटो। मेरी निगाह में तो बड़ा अच्छा फॉर्मेट था कि एक शरीफ घर गृहस्थी आदमी, गॉड फियरिंग बंदा, दो टाइम गुरुद्वारे जाके मत्था टेक के आने वाला बंदा, वो जो था ऐसे भंवर जाल में फंसा कि बीवी की ही झूठी गवाही से वो दो साल की जेल की सजा हुई उसको।
हाँ।
और फिर ऐसे हालात बने कि जेल से भी निकल गया, भाग गया। और कई तरह के अब लोग क्योंकि उसको फरार अपराधी के तौर पे शिनाख्त कर लेते थे तो उसे मजबूर करते थे कि तुझे हमारा साथ देना पड़ेगा।
हम्म। मैं वही पूछना चाह रहा था कि अगर वो इश्तहारी मुजरिम है तो फिर उसने इस ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का मुंबई से सफाया कैसे किया और क्यों किया?
हाँ ये फा हाँ वो ऐसे ही वो बॉम्बे में उस टाइप के क्राइम होते हैं, दिल्ली में तो है नहीं, दिल्ली में तो है नहीं।
हम्म।
तो उसको थोड़ा मैग्नीफाई करने की ज़रूरत थी, थोड़ा लाउड बनाने की ज़रूरत थी। तो वो फिर अब मेरी किस्मत थी कि चले वो बातें बातें। कई बातों पे तो मैं हैरान होता हूँ, कई बार पिछला नावल पहले का छपा पढ़ता हूँ तो मैं माथा पकड़ के सोचता हूँ कि ये मैंने लिखा है, ये कैसे सूझ गया मेरे को। मैं दिल से कह रहा हूँ आपसे, दिल से कह रहा हूँ कि कैसे अकल में आया। और फिर उसके बाद भी जब पब्लिशर कोई दूसरा मान गया कि चलो विमल को कंटिन्यू करते हैं, तीसरा नावल भी किस तरह झेल लिया उसने।
हम्म।
चौथा नावल जो था वो बहुत जोर का चला। और उसकी एक खासियत मैं अपने ऑडियंस को भी बताना चाहता हूँ, पैंसठ लाख की डकैती उसका नाम था, वो अब तक तेईस बार छप चुका है।
हम्म। और ढाई लाख कॉपियां।
हाँ, इंग्लिश इंग्लिश में भी, इंग्लिश में भी।
हाँ, इंग्लिश में भी छपी है।
और उसका जो बेहतरीन एडिशन था वो ये था कि हार्पर कॉलिन्स को भारत में धंधा करते पच्चीस साल हो गए थे, तो उन्होंने अपनी सिल्वर जुबली बनाने के लिए पूरे पच्चीस सालों के छपे नावलों में से पच्चीस नावल छांटे, जिनमें से एक एस एम पाठक का था।
हाँ। हाँ।
और दूसरी खूबी यह थी कि बाकी सारे नावल इंग्लिश में थे, सिर्फ मेरा एस एम पाठक का नावल पैंसठ लाख की डकैती हिंदी में था।
वाह।
और बड़ा डीलक्स एडिशन उन्होंने निकाला, अनोखा कागज, अनोखी छपाई, अनोखा साइज, अनोखी टाइ, अनोखी ये टाइटल, एवरीथिंग वाज डीलक्स।
हम्म।
कीमत उन्होंने बाकायदा उसकी दुगनी रखी, लेकिन वो कलेक्टर्स आइटम बन गई, कलेक्टर्स आइटम बन गई।
हम्म।
इसलिए याद की गई कि मैंने अपना मुकाम चौबीस सबसे मशहूर राइटरों के बीच में हिंदी का राइटर होते हुए बनाया।
आ, मैं अपना एक अनुभव जो है सर के साथ साझा करना चाहता हूँ। मैं कहीं जा रहा था तो एयरपोर्ट पर मुझे दो किताबें आपकी मिली, एक कॉनमैन मिली और दूसरी क्रिस्टल लॉज। वो दोनों ही किताबें खरीद कर पूरी फ्लाइट के दौरान मैंने ख़त्म कर दी।
कॉनमैन?
हाँ, कॉनमैन और एक क्रिस्टल लॉज भी थी।
अच्छा,
तो ये दोनों ही किताबें, तो ये किताबें जब हम कहते हैं कि किताबें बिकती नहीं हैं हिंदी में, कम से कम ये जी।
पर मैं टोक रहा हूँ, आपने इंग्लिश में पढ़े?
जी। हिंदी में पढ़ी मैंने, हिंदी में पढ़ी।
हिंदी में पढ़े? <laughs> शुक्र है भाई, आपने बड़ा काम किया अगर हिंदी में पढ़े। उनको तो वो आउट ऑफ फैशन लगता है कि कोई पैसेंजर हिंदी की किताब ट्रेन में पढ़े, वो तो शताब्दी में पढ़ने लायक होती है।
<laughs>
<laughs>
नहीं, मैं सर अपनी पहचान को लेकर के बड़ा स्पष्ट रहता हूँ कि मैं कहीं भी जाऊँ अपने हिसाब से हिंदी की किताबें पढ़ता हूँ, अंग्रेजी समझ में भी तो आनी चाहिए। सर ये बात जरा सा जीत सिंह की करते हैं। जीत सिंह जी,
देखो, मैं नावल से जुदा एक बात कहना चाहता हूँ कि हिंदी की सबसे ज़्यादा नाकदरी हिंदुस्तान में ही है, जो कि नहीं होनी चाहिए।
<laughs>
अभी परसों मैंने अखबार में न्यूज़ पढ़ी थी कि अमेरिका में जो उनकी अपनी भाषा है उसके अलावा जो सबसे ज़्यादा जुबान बोली जाती है वो हिंदी है।
जी बिल्कुल
वो हिंदी है। और पहले पहले परसों कई दशक तक ये स्थापित रहा कि हिंदी वर्ल्ड की पांचवी सबसे बड़ी स्पोकन लैंग्वेज है। और उसके लिए उसमें आपको आगाह करना चाहता हूँ कि अंग्रेजी नहीं है टॉप पर, जो हमारे आकाओं की जमान थी, जो सारे हिंदुस्तान दुनिया में चलती थी, वो नंबर वन पर नहीं थी।
हम्म।
नंबर वन पे आज भी मंडारिन है, जो चाइनीज़ का एक डायलेक्ट है।
हाँ।
हाँ, और ये, ये अंग्रेजी आज भी चौथे नंबर पर आती है, उससे पहले फ्रेंच है, स्पेनिश है, फिर पांचवें नंबर पर हिंदी है। अब किसी ने कुछ रिसर्च की है कि अब हिंदी तीसरे नंबर पर है, पर मेरे को यकीन नहीं है। लेकिन कहाँ, कहाँ गई हिंदी, कहाँ गई?
सर ये जी, जी
पढ़ने वाला तो मिलता नहीं कोई। नॉर्थ इंडिया की भाषा मानी जाती है, भारत की भाषा ही नहीं मानी जाती। साल में एक पंद्रह दिन हिंदी पखवाड़ा मनाया जाता है पूरे पाखंड के साथ, कोई फॉलो नहीं करता, कोई कदर नहीं बन सकती हिंदी की उसकी।
सर लेकिन सर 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 एक बीच में सवाल पूछ रहा हूं कि ऐसा माना जाता है, प्रकाशक कई बैठे हैं यहां पर, प्रकाशक कहते हैं कि हिंदी में पाठकों का संकट है, लेकिन एक ऐसे पाठक हमारे पास बैठे हैं जिनको पाठकों की कभी कमी नहीं हुई। आपको कमी हुई सर कभी?
पर मैं ही हूँ बस ऐसा, अब बाकी तो नहीं है ऐसे बड़ा बोल है या ऊपर वाले की मेहरबानी है, मैं ही हूँ बस। मेरी रीडरशिप कमिटेड है। उन्होंने ये देख के नावल नहीं खरीदना कि छापा किसने है या इसमें पिवोटल करेक्टर कौन है या इसका नाम क्या है, उन्होंने ये देख के नावल छाप देख खरीदने हैं कि एस एम पाठक ने लिखा है।
हम्म। यस जी बिल्कुल।
देखो, आपको एक ट्रेड की बात बताता हूँ, आपके लिए भी इम्पोर्टेंट होगी। हिंदी की प्रकाशक की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, वो कहता है रीडर नहीं मिलता। सवा सौ करोड़ लोग जिस मुल्क में रहते हों, वहाँ पब्लिशर को एक हज़ार बाइक कस्टमर नहीं मिलता।
बिल्कुल।
इतने लोगों में एक हज़ार किताब पब्लिशर छापता है, वो एक हज़ार किताब बिकती नहीं है। उसका रिटेल का कस्टमर है ही नहीं। कोई बंदा जाके साहित्य किताब को जाके दुकान पे ये नहीं पूछता कि पुराने राइट फलाने राइटर की किताब आई है। एस एम पाठक के रीडर रोज चक्कर लगाते हैं भी आई है या नहीं आई, और उसको जब अल्टरनेटिव बताया जाता है कि ये ले ले तो वो मना कर देते हैं, नहीं वही लेंगे फिर चक्कर लगाए।
बिल्कुल।
तो ये कमिटमेंट बनाने में जो मेहनत लगी है वो मैं ही जानता हूँ। I have committed readership. मेरा रीडर मेरे को दगा नहीं दे सकता, जैसे मैं अपने रीडर को दगा नहीं दे सकता।
बिल्कुल बिल्कुल। एक बार जोरदार इस बात इस बात पर तालियां हो जाए।
मेरी भरपूर जिम्मेदारी बनती है कि मैं रीडर की उम्मीदों पर खरा उतरूं।
जी।
जब जब भी लिखूं बेहतरीन लिखूं, नहीं ऐसा सोचता तो ना लिखूं। अब तक तो ये बात निभाई है।
रीडर से जरा थोड़ा राब्ता देर से बना, लेकिन आठ नौ साल से तो है। अभी भी जो कई लोग मिले, भोपाल से आए हैं, जबलपुर से आए हैं, आपके इस इवेंट के लिए दो तारीख के लिए आए हैं, पहली और तीन से उनका कोई मतलब नहीं है।
बिल्कुल। सर, एक आपका एक और किरदार है, जो चौथा किरदार जो बहुत फेमस है, जो बहुत मशहूर है, वो है जीत सिंह का, पेशेवर ताला तोड़ है, लेकिन कभी कामयाबी नहीं मिलती है उसको।
हाँ हाँ, वो जीत सिंह दरअसल वो एक कारोबारी मूव थे।
वो मतलब
चौवालीस नावल लिखने तक विमल का किरदार जो है उसमें बहुत ट्रांसफॉर्मेशन आ गई थी।
हाँ।
अब वो दूसरों का मोहताज नहीं रहा था कि कोई गिरफ्तार करा देने की धमकी देकर उसको तैयार करे कि भी तेरे को ये काम करना पड़ेगा। माफिया टाइप की कंपनी से उसने वो टक्कर ली तो उसको बर्बाद करके दिखाया। तो उसके बाद उसकी जब हैसियत बनी तो उसने भी टुच्चे काम करने छोड़ दिए थे। तो बहुत सी बातें ऐसी थी जो मैंने अपना एक बैंक बनाया हुआ था कि विमल के लिए लिखूंगा, तो वो अब सीरीज जब आगे बढ़ी तो वो मुझे इर्रेलेवेंट लगने लगी। तब मेरे को एक नए कैरेक्टर का ख्याल आया कि जो विमल का सरप्लस है वो मैं कहीं यूज़ कर लूँ। तो मैंने पहले ही अर्ज किया, बिल्कुल कारोबारी मूव थे, लेकिन मेरे गुड फॉर्चून ये थे कि वो, वो, वो भी चल गई।
सर, अ, अ, आपके कुछ किरदार जिनका हम जिक्र कर रहे थे, चार किरदार, उसके अलावा मुकेश माथुर एडवोकेट है, क्रिमिनोलॉजी डिटेक्टिव है विवेक अगाशे, और कॉनमैन है विकास गुप्ता।
विकास गुप्ता।
लेकिन एस एच ओ साहब को तो आपने हाथ हिला दिया, एक भी पुलिस वाला आपका हीरो क्यों नहीं है?
<laughs> देखो, मैंने कहीं डंडी नहीं मारी, बेईमानी नहीं की, रुपए के हाँ सोलह आने के बराबर लाल लिखा। लेकिन ये किस्मत होती है कि वो जो जिन और हीरोज़ का आपने नाम लिया, पिवोटल कैरेक्टर है, वो आल्सो रह नहीं बन सके। जब उसका नावल आता था तो वाह वाह होती थी, लेकिन वो सीरीज़ के को अपने कंधे पर ढोने जैसी कभी ताकत बना के नहीं दिखा सके, उनका बनाने वाला भी नहीं दिखा सका। पसंद आते हैं लोग, तारीफ करते हैं और पढ़ना चाहते हैं, लेकिन वो एक बात कह के सब कुछ खाक में मिला देते हैं। विमल के मुकाबले में नहीं है, सुनील के मुकाबले में नहीं है, सुधीर के मुकाबले में नहीं है।
सुनील के मुकाबले में नहीं। सर, अब जो है ना, हम लोगों ने इन सर के चार पांच बल्कि सात किरदारों के बारे में बात कर ली। अब मैं, हालांकि मतलब ये बहुत मानी हुई बात है और लोग बार-बार कहते हैं कि एक रचनाकार का जो सबसे, अ, अ, सारे बच्चे उनके जो है उनको अपने सभी बच्चे एक जैसे बराबर प्यारे होते हैं। आपको, मुझे ऐसा लगता है अभी बातचीत जो दस पंद्रह मिनट में हमने की, आप सुनील को बहुत पसंद करते हैं।
भाई हमारे हाँ सुनील को उसका रीज़न मैं बाद में बताऊंगा, पहले मैं आपको बात बताऊं। हमारे यहाँ पंजाबियों में कहावत है कि माँ के साथ बेटे हो वो उनमें फ़र्क नहीं करते, फ़र्क दुनिया करती है। हाँ, उसके लिए सब एक जैसे है, चाहे एक हैंडीकैप्ड हो, चाहे बाकी कैसे भी हों, कुछ को, तो माँ के लिए तो सारे बेटे एक बराबर हैं।
हाँ, दुनिया करती है।
तो राइटर ये कैसे कैसे कह दे कि ये नावल मेरा कमज़ोर है, कमज़ोर है तो लिखा क्यों था? <laughs> तो ये कह, ये कहना ये कहना गलत है। लाइक ए फोटोग्राफर, मैं आपको मिसाल देता हूँ। एक धीरज छाबड़ा फोटोग्राफर थे जब मैं बहुत यंग था, बीस साल का था, साठ साल पहले की बात कर रहा हूँ। वो Filmfare Times of India group के स्टाफ फोटोग्राफर थे, बड़ा नाम था उनका।
हम्म। अच्छा।
लेकिन फोटोएं तो जितनी फिल्म फेयर या वीकली में या उनकी और मैगजीन में छपते थे उससे बहुत ज़्यादा खींचते थे। तो वो जो उनका सरप्लस होता था ना, रिजेक्टेड मटेरियल, वो दिल्ली लेके आ जाते थे। और दिल्ली में उन दिनों बारह तेरह फिल्मी मैगजीन दरियागंज से ही छपती थी।
हाँ।
तो वो सूटकेस भर के लाते थे तस्वीरों का, एक्टरों के, खाली करके जाते थे। सबको पता होता था कि ये टाइम्स ऑफ इंडिया की रिजेक्ट्स हैं, लेकिन उनके जो लोकल फोटोग्राफर थे उनके मुकाबले में तो वो भी बढ़िया होते थे।
हाँ।
तो मुझे उनका एक कथन आज भी याद है कि पब्लिशर था फिल्मी दुनिया, लाख कॉपी वाली सेल वाली मैगजीन थी, तो उसने अपने रिसोर्सेज से जो तस्वीरें इकट्ठी की थी वो धीरज छाबड़ा को दिखाई। तो उसने एक एक फ़ोटो को इंडिविजुअल कमेंट के साथ रिजेक्ट किया, ये घोस्ट ऑफ एक्सप्रेशन है, ये बैकग्राउंड हिली हुई है, ये आंख बंद है, ये एक्सप्रेशन ही ठीक नहीं है, वगैरह वगैरह, इस किस्म की उन्होंने बातें की। तो उनकी जुबानी मैंने ये फिक्रा सुना था, भाई तस्वीर ख़राब होती नहीं होती, फोटोग्राफर ख़राब होता है। <laughs> अगर तस्वीर ख़राब आ रही थी तो उसने खींची क्यों थी? तो यही बात लिखने पे भी जाहिर होता है, राइटर ख़राब है, क्यों लिखा उसने ऐसा?
सही बात। तो
जब एक बार बंदा किसी मुकाम पे पहुंच जाता है तो अलगर्ज हो जाता है, लापरवाह हो जाता है। देखो, इस कारोबार में ये फिल्म स्टार वाला धंधा नहीं है कि एक फिल्म बन चल जाए तो ओवरनाइट बंदा स्टार बन जाता है। राइटिंग में ख़ास तौर पे हिंदी में ऐसा कोई करतब ना हुआ है ना होगा। ये तो सीढ़ी दर सीढ़ी जाने वाली बात है किसी मुकाम पे पहुंचने की। और जब आप पहुंच जाते हैं तो आपको लगता है कि पहुंचना आसान था, उस पर बने रहना और भी मुश्किल है। उस, उसकी, उसकी जो जिदें हैं, उसकी जो ज़रूरतें हैं, वो और भी मुश्किल हो जाती हैं, क्योंकि आपका मुकाबला किसी दूसरे से नहीं है, आपका मुकाबला खुद अपने आप से है।
खुद अपने आप से, बिल्कुल।
आ, तो फिर वो कैसे चले? देखो, रेस का घोड़ा होता है ना, सात घोड़े दौड़ते हैं, आठ घोड़े दौड़ते हैं, एक फर्स्ट आता है, एक सेकंड आता है, एक थर्ड आता है। बाकियों को क्या कहते हैं? उनको कहते हैं आल्सो रेन।
<laughs> हाँ।
ये भी रेस में, रेस में <laughs> रेस में शामिल था। अब मेरा ये कहना है कि अगर रेस का घोड़ा रेस हार भी जाए तो वो टांगे में जुतने वाला घोड़ा तो नहीं बन जाता ना, रहना तो उसने रेस का घोड़ा ही है ना।
<laughs> रेस का ही घोड़ा रहेगा वो।
तो फिर अब रेस का घोड़ा बंदा एक बार तस्लीम कर लिया जाए तो फिर उसको वैसे अपनी हैसियत बना के रखने के लिए जो पापड़ बेलता है, बेलने पड़ते हैं, वो राइटर ही जानता है।
राइटर ही जानता है। कोई कामयाबी हासिल करना आसान है, उस पर बने रहना बहुत मुश्किल।
आप तो सत्तर के दशक से लगातार शिखर पर बने रहे। उसके बाद के दशक में जब हम लोग बड़े हो रहे थे, हमारे कई मित्र भी बैठे हुए हैं सर जो आपके बहुत बड़े फ़ैन हैं, तो हम सबने सुरेंद्र मोहन पाठक के साथ साथ रीमा भारती और वेद प्रकाश शर्मा और ऐसे केशव पंडित, कई उपनामों से भी और छद्म नामों से भी किताबें देखी आती। कभी लगा कि ये शिखर पर मैं जो खड़ा हूँ और वर्दी वाला गुंडा टाइप की किताबें आ रही हैं, कोई ऐसा लगा कि नहीं हमारे रेस में हमारे साथ शिखर पर खड़ा होने के लिए कोई और भी आ रहा है?
भाई अब मैं फेलो राइटर्स के बारे में बुरा बोल नहीं बोलना चाहता हूँ, <laughs> लेकिन वो जिस पेडेस्ट्रियन राइटिंग थी और उनके पढ़ने वाले भी उसी औकात के मालिक थे।
जी।
तो जो ये इतने इतना नेम क्लेम हासिल करने के बाद भी एटीज़ में वो लाइटर राइटर पिटे क्यों थे, उसके बारे में उनके प्रकाशक ही कहते थे भी जो बच्चे ये नावल पसंद करते थे वो बड़े हो गए हैं। <laughs> तो अब क्या किया जाए, इन्होंने तो जो अपना क्लेवर है वो अल्प शिक्षा प्राप्त लोगों के लिए लिखा है, रिक्शा टांगे वाले पढ़ते हैं या आठवीं नौवीं के स्टूडेंट्स को अट्रैक्ट करती है, गंभीर तो कभी कुछ लिखा नहीं, कोई अपना मुकाम।
हम्म।
इसी वजह से जो ही उनकी वो वो सूरज गरूब हुआ, उनकी किताबें भी गायब हो गई। <laughs> वेद प्रकाश शर्मा ने बड़ा नाम कमाया, बाजार में ढूंढ लो दो कापी नहीं मिलेंगे। और फिर जो उस वक्त के राइटर थे आधे घोस्ट राइटर थे।
आधे गोष्ट हाँ बिल्कुल, हाँ अभी भी।
रीमा भारती घोस्ट राइटर है, अभी भी घोस्ट राइटर है। तो भ्रष्ट ट्रेड था, भ्रष्ट ट्रेड था। पब्लिशर को इस बात से कोई मतलब नहीं था कि टाइटल के बीच में वर्कों में उसने क्या छापा है। अगर चल रहा है तो ठीक है, चाहे इडियट ने लिखा हो, काले चोर ने लिखा है, इसकी अगर सेल है, इसका गाहक है, रीडर है, तो हमें मंजूर है।
सर आपकी भाषा जो है वो जो बाकी उपन्यास, जो मैं फिर एक बार तुलना नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन जो बाकी उपन्यास रहे उस दौर में उससे अलग है। मैंने सुना है कि आपने काफ़ी साहित्यकारों को पढ़ा, क्या आपकी तो जो जो कथित रूप से गंभीर साहित्यकार हैं, जो मुख्य धारा के लेखक हैं, उनको पढ़ा आपने, क्या उसका कोई असर पड़ा आपके इस उपन्यास लेखन पर या बस?
बहुत आज भी पढ़ता हूँ, आज भी पढ़ता हूँ। असर तो मैं अब बिल्कुल कैसे कहूँ, देखो मैंने जो राइटर पढ़े चालीस साल की उम्र तक बेतहाशा पढ़े, वो उस वक्त राइटिंग में मेरे पे इतना प्रेशर नहीं था। मेरी टूर की नौकरी थी, सफ़र पे भी जाना पड़ता था। ये आजकल के जो नई एडवांटेजेस हैं टेक्नोलॉजी की वो होती नहीं थी। तो मैं अगर हफ्ते के टूर पे जाता था तो छः किताब सूटकेस में रख के लेके जाता था, पढ़ूँ तो।
हम्म।
तो पढ़ा तो बहुत मैंने, बंगाली का पढ़ा, उर्दू का पढ़ा, ये उर्दू पढ़ लेता हूँ मैं, बंगाली नहीं पढ़ सकता, उसका हिंदी अनुवाद पढ़े, हिंदी का भी बहुत पढ़ा, लेकिन हिंदी से तारीफ़ की भाई बड़ा अच्छा लिखा है, कुछ सीखा नहीं।
जी।
उर्दू से सीखा बहुत कुछ, उसकी भाषा का लालित्य सीखा, किसी बात को संवार के कहने का स्टाइल सीखा, आपकी कहानी कमज़ोर हो फिर भी अंदाजे बयां इतना खूबसूरत हो कि लोग छोड़ ना सके, ये गुण सीखा।
हाँ।
हिंदी से कुछ नहीं सीखा, बंगाली से सीखा, उर्दू से तो बेताशा सीखा,
बेटा तो उर्दू का असर जो है वो आपकी भाषा पे दिखता भी है।
बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा।
जी।
आज भी, आज भी मैं उर्दू का राइटर पसंद कर, पढ़ के खुश होता हूँ। मिलते हैं पाकिस्तान के राइटर, जामा मस्जिद पर मिलते हैं किताबें।
पाकिस्तान का राइटर। सर एक एक थोड़ा सवाल निजी टाइप का है। जो लोकप्रिय साहित्य है, जिसकी लाखों प्रतियां बिकती हैं, जिसके शीर्ष पुरुष सुरेंद्र मोहन पाठक हैं, वो साहित्य और जो हज़ार कॉपियां बिकती हैं या दो हज़ार कॉपियां बिक जाती हैं, ऐसे मुख्य धारा का साहित्य जिसको साहित्यकार या आलोचक जिसकी बात करते हैं, कभी आपको लगा कि ये यार ऐसी पहचान तो मुझे भी चाहिए थी, लगा ऐसा?
अब पहली बात तो यह है कि वो लाइन ऑफ डिमार्केशन जो थी वो ख़त्म तो नहीं हो गई है, लेकिन कमज़ोर हो गई है। कमज़ोर इसलिए हो गई है कि पाले के उधर के मेरे जैसे जो लोग थे वो घट गए हैं ही नहीं, बल्कि है ही नहीं। मैं सही कह रहा हूँ, पॉकेट बुक का जो कारोबार है उसका सितारा बिल्कुल गुरूब हो गया है। अब है ही एक भी पब्लिशर पॉकेट बुक का इस धंधे में नहीं है, जबकि एटीज़ में सौ थे, सौ थे सारे यही यही पॉकेट बुक छापने वाले, जिनको ये नहीं पता उन्होंने क्या छापा है, जिन्होंने कभी अपनी लिखी अपनी छापी किताब की पढ़े पढ़ा नहीं है उनको।
हम्म।
उनका एक कारोबारी एटीट्यूड थी, मूंगफली है बिक रही है बस चलने दो, क्या फ़र्क पड़ता है। तो वो फिर जब ये आपके टाइप की राइटरों के पास इस किस्म के आए हो, तेरे को कितने पैसे मिलते हैं फलाने पर, फिर जी दो हज़ार मिलते हैं, मैं तीन दूंगा, मेरे लिए, मेरे लिए लिख।
सर थोड़ा माइक पास कर रखें। जी।
तो वो फिर जब भागे भागे फिरेंगे, एक से दो के कोई बुनियाद नहीं बनाएंगे, कोई सिंसियरिटी नहीं है लिखने में, कोई कमिटमेंट नहीं है उनको लिखने में, तो वही अंजाम होना है जो एक्सपेक्टेड होता है।
हम्म।
तो ये धीरे धीरे भी पतन नहीं हुआ इस धंधे का, एकदम से ही कुछ ऐसा हुआ कि बस सारे पब्लिशर सोचते ही रह गए, भाई रीडर कहाँ गया, बायर कहाँ गया, बुक स्टॉल्स बंद होने लग गए, लोग बिदक गए, कहीं वो यही कहानी आठ आठ बार हम डिफरेंट पब्लिशर से पढ़ते हैं। सारे गोस्ट राइटर रीडर ने फेल किए, पब्लिशर ने नहीं फेल किए,
सारे गोस्ट राइटर रीडर्स ने फेल किया और रीडर्स क्या?
रीडर्स ने फेल किए।
जी।
अब एक दिन ऐसा आया कि गोस्ट राइटर के करीब फटकने को तैयार नहीं था रीडर। मेरे ख्याल से आप सबको मालूम होगा कि सब हिंदुस्तान का पहला गोस्ट राइटर बहुत बड़े प्रकाशन ने खड़ा किया था। हिंद पॉकेट बुक ने पहला घोस्ट राइटर खड़ा किया जिनको नहीं करना चाहिए था।
सर थोड़ा माइक पास रख लें।
माइक पास रखें।
जी सर
तो ये कर्नल रंजीत कर्नल रंजीत पंद्रह साल लोगों को पता नहीं लगा कि ये घोस्ट राइटर है।
जी।
फिर वो वो उर्दू के एक पेपर में सर्विस करते थे जो उनके मूल लेखक थे मखमूर जलंधरी।
अच्छा।
तो उन दिनों कलकत्ता से एक संडे नाम की मैगजीन निकलती थी, वो बाद में दूसरी जगह से भी निकली, लेकिन शुरुआत में कलकत्ता से निकली। तो उन्होंने एक लीड स्टोरी छापी, हु इज़ कर्नल रंजीत. सारे टाइटल पे वह यही लिखा हुआ था, हु इज़ कर्नल रंजीत. तो उन्होंने पोल खोली कि ये घोस्ट राइटर है।
सर आपने अपनी आप लोगों की सूचना के लिए कि सर की आत्मकथा दो खंडों में आ चुकी है, तो न कोई बैरी न कोई बेगाना, ये पहला खंड है। शीर्षक से ऐसा लगता है कि आप मध्य मार्ग अपना रहे हैं, आपने किसी को कोई अपनी आत्मकथा में किसी दुश्मन का जिक्र नहीं किया है।
नहीं नहीं, देखो, आत्मकथा दुश्मन बनाए बिना लिखी नहीं जा सकती।
<laughs>
देखो, ऐसे बातों का, ऐसे किरदार का जिक्र करने का क्या फायदा जिसमें बस खूबियां ही खूबियां हैं, खामी नहीं कोई में। मोपासा से किसी ने पूछा था कि आप भ्रष्ट औरतों की कहानियां क्यों लिखते हैं, तो उनका जवाब था भली औरत की भी कोई कहानी होती है। <laughs> तो मतलब कहने का यह था कि जब बायोग्राफी आप लिखें तो आप उसको रीडेबल भी बनाना है, तो आप उन बातों को नज़रअंदाज नहीं कर सकते जिन्होंने आपको जोल्ट दिया, जिन्होंने कभी आपको छोटेपन का एहसास दिलाया या जिनसे आपको गिलाया है कि ये सब नहीं होना चाहिए था। जब उन बातों को आप शुमार करेंगे और आप उनमें से कई लोगों को किरदार पाएंगे अपने उस सिलसिले में, तो फिर गालियाँ तो पड़ेंगी।
हम्म, जी। और सर दूसरा जो आत्मकथा का दूसरा खंड जो है वह है हम नहीं चंगे बुरा न कोई।
ये गुरु गोबिंद सिंह जी का वाक है, हमने चंगे बुरा सगल संग हमका बनी आई।
जी सर ये नाम जो है ना, मुझे आपकी किताबों के नाम भी बहुत फैसिनेट करते हैं।
अब तीसरे का नाम पानी केरा बुदबुदा है।
<laughs> तो
वो कबीर जी का दोहा है, पानी केरा बुदबुदा आसमानस की जात, देखत ही छुप जाएगा जो तारा बर्बाद। <laughs> जैसे वो कहते हैं ना, वो क्या है सोहेब जी, आई हयात लाई कजा या लाई हयात आई कजा? आई हयात लाई कजा, लाई हयात आई कजा, ले चली चले, अपनी खुशी ना आए ना अपनी खुशी चले।
आता है।
<laughs>
बेगम अख्तर की आवाज में सुनने में मजा आता है इसे।
हाँ, हाँ।
<laughs>
ये ग्रंथ साहब में भी है कि जेहा चीरी जेहा चीरी लिखिया तेहा हुक्म कमाई, कल्ले आवे नानका सदे उठे जाए।
सर आपसे बातचीत करने का अभी तो हम लोगों की बातचीत का इंजन
अब देखे सरदार साहब ने फौरन कहा है कि भाई है भाई है।
जी सर, अभी तो बातचीत का इंजन गर्म हुआ था, सुधीर पे, सुनील पे, विमल पे, हम लोग न जाने कितनी बातें, जिस पे, जिस किरदार पे 122 उपन्यास हो, जिस किरदार पे 44 उपन्यास हो, जिस किरदार पे 22 उपन्यास हो, उस पे तो दिन भर बात कर सकते हैं और सुरेंद्र मोहन पाठक के साथ। लेकिन फिर एक बार एक बंदिश आ जाती है, वो है समय की। तो समय हमारे पास खत्म हो गया। सर, इंजन हालांकि गर्म हुआ था अभी बातचीत का, लेकिन उधर से इशारा हो रहा है, शहीद भाई कह रहे हैं कि बस खत्म करो।
अच्छा, ओके ओके ओके।
तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार सुरेंद्र मोहन पाठक सर के लिए बहुत जोरदार तालियां होनी चाहिए।
वो टाइम नहीं रहा, फिर बात करेंगे। मैं आपके पास आ रहा हूँ, आपके पास आ रहा हूँ।
फिर बात कर लेंगे जी जी।